नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपके अपने YouTube channel farming simulator YouTube channel पर। दोस्तों, मध्य प्रदेश में किसानों की खरीफ सीजन की फसल बारिश के भेंट चढ़ गई थी। ऐसे में अब रबी की फसल के लिए भी काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। दोस्तों, गौरतलब है कि मध्य प्रदेश में इन दिनों उर्वरकों की काफ़ी मांग चल रही है, लेकिन दोस्तों किसान भाइयों को समय पर खाद नहीं मिल पाने के कारण किसान भाई काफ़ी परेशान हैं। दोस्तों, ऐसे में कहीं ना कहीं कालाबाजारी भी बहुत ज़्यादा हो रही है। दोस्तों, जो दो सौ सत्तर रुपये की बोरी मिलती है यूरिया खाद की, वह कहीं ना कहीं अब चार सौ से पाँच सौ रुपये पर बैग के हिसाब से कालाबाजारी में मिल रही है। दोस्तों, ऐसे ही समय में एक वीडियो सामने आया है जो देवास ज़िले की टोंक खुर्द तहसील के जमुनिया सोसाइटी का है। जी हाँ दोस्तों, यह वीडियो दोस्तों कहीं ना कहीं किसान भाइयों ने जो है अपने खाद न मिलने के कारण हड़कंप मचाते हुए ट्रक पर चढ़ गए। दोस्तों, किसानों की माने तो कहा जाता जा रहा है कि सोसाइटी द्वारा सिर्फ पाँच या दस बोरी खाद हमें दिया जाता है और उसके लिए भी हमें दो दो से चार चार, दो दो से तीन तीन या चार चार दिन हमें इंतज़ार करना पड़ता है। उसके बाद कहीं ना कहीं सोसाइटी के कर्मचारी हमें खाद देते हैं। दोस्तों, शुक्रवार के दिन एक ट्रक खाद लेकर आया और उस उस ट्रक को जो है किसान भाई का सब्र टूट गया और किसान भाई अपने अपनी बोरियां ट्रक पर चढ़कर लेने लगे। तो दोस्तों, हाल फिलहाल की बात माने तो काफ़ी दिक्कत चल रही है, लेकिन शासन प्रशासन कहीं ना कहीं अभी सोया हुआ है। दोस्तों, जो चुनाव के समय किसानों को के वोट बटोरने के लिए बड़ी-बड़ी बात करते हैं, लेकिन किसानों को अभी जो समस्या आ रही है उनका निदान नहीं कर पा रहे हैं। तो दोस्तों, अभी हाल फिलहाल तो उर्वरकों की काफ़ी मध्य प्रदेश में मांग चल रही है और किसान भाइयों की जो फसल है वो कहीं ना कहीं खाद और उर्वरक के कारण जो है कि काफ़ी कमज़ोर हो, होती हुई दिखाई दे रही है। तो दोस्तों, देखते हैं आगे चलकर होता है क्या, क्या शासन प्रशासन खाद की पूर्ति कर पाएंगे या इसी प्रकार से किसान भाइयों की फसल चौपट होती रहेगी। तो दोस्तों, अगर वीडियो पर जो भी भाई पहली बार आया उनसे निवेदन है कि वीडियो को सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाले चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाले वीडियो आपको समय पर मिल सके। तो दोस्तों, चलता हूँ, मिलता हूँ अगले नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय जवान जय किसान जय हिंद।